दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ भारत में नया लॉन्च आठ फॉरवर्ड आठ रिवर्स सिंक्रोमैक्स गियरबॉक्स के साथ में आने वाला ट्रैक्टर। साथ ही साथ दोस्तों, कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में फुल 48 एचपी के साथ में 217 न्यूटन मीटर की टॉर्क डाल के दी हुई है, जिससे किसान भाइयों, यह ट्रैक्टर अपनी श्रेणी में सबसे ज़्यादा पावरफुल इंजन के साथ में आने वाला ट्रैक्टर हो जाता है, क्योंकि 213 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क जो है आपको महिंद्रा नोवो सीरीज के कुछ ट्रैक्टरों में देखने के लिए मिलता है। वही टॉर्क कंपनी ने इस 48 एचपी के ट्रैक्टर में ऑफर किया हुआ है। साथ ही साथ कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर में आठ फॉरवर्ड आठ reverse fully side shift Synchromax gearbox के साथ में शटल गियर दिया हुआ है, जिससे आप किसी भी गियर में आगे और किसी भी गियर में पीछे जा सकते हैं। साथ ही किसान भाइयों, कंपनी ने इस ट्रैक्टर का जो प्लेटफॉर्म है फुली फ्लैट प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर में अल्टरनेटर की बात करें तो 12 वोल्ट छत्तीस एम पी एल का अल्टरनेटर कंपनी इस ट्रैक्टर में ऑफर करती है। और इस ट्रैक्टर की जो फोर व्हील ड्राइव की शाफ्ट है, कंपनी ने नॉन क्रॉस वाली four wheel drive shaft offer की हुई है, जिससे आप पर्लिंग मचौआ जैसे कामों को करते समय लंबी लाइफ के साथ में शानदार परफॉर्मेंस का मजा लेने वाले हैं। साथ ही साथ किसान भाइयों, यह लाइफ भी आपको लॉन्ग देगी। दूसरी बात करें दोस्तों, इस ट्रैक्टर में कंपनी ने जो है हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग के अंदर जो पंप लगाए हैं, 48 एचपी में इस ट्रैक्टर में कंपनी ने 32 लीटर प्रति मिनट के हिसाब से ऑयल सप्लाई करने वाले लगभग लगभग दो पंप लगा के दिए हुए हैं, जिससे आपको हाई पावर परफॉर्मेंस देखने के लिए मिलेगी। और किसान भाइयों, कंपनी ने इस ट्रैक्टर के इंजन में जिस फ्यूल इनलाइन पंप का यूज किया है, इसमें लगा है दोस्तों बॉश कंपनी का फ्यूल इनलाइन पंप, जिससे आपको रिलायबल फ्यूल इनलाइन पंप देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर की बात करें यदि हम ग्राउंड क्लियरेंस और साथ में इस ट्रैक्टर की फोर व्हील ड्राइव शाफ्ट की फिटिंग एंड फिनिश की, तो कंपनी ने इस ट्रैक्टर के इंजन के मिड से अटैच करके इस ट्रैक्टर की फोर व्हील ड्राइव की शाफ्ट दी हुई है, जो कि इस ट्रैक्टर के अगली पहिए यानी कि हंडी तक जाती है किसान भाइयों। और इसको कंपनी ने प्रॉपर बिल्कुल फिटिंग एंड फिनिश करा के दिया हुआ है। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में लगा हुआ है लगभग लगभग 225 केजी का heavy duty company fitted front bumper, जिससे कम ट्रैक्टर बेहतर स्टेबिलिटी बना के रखता है। और दोस्तों, इस ट्रैक्टर में company single acting hydraulic power steering offer करती है, और कंपनी ने इसके साथ ही साथ इस ट्रैक्टर में सेपरेट ऑयल बॉक्स भी आपको ऑफ़र किया हुआ है। साथ ही साथ बात करें अगले शानदार फीचर्स यानी कि इस ट्रैक्टर के इंजन की, तो दोस्तों इस ट्रैक्टर में इंजन की बात करने से पहले मैं आपको इसका रेडिएटर दिखाता हूँ।
साथ ही साथ यहाँ पर आप देखिए कंपनी ने जो है हर एक चीज़ की जो फिटिंग एंड फिनिश है वो बहुत शानदार तरीके से जो है इस ट्रैक्टर में उपलब्ध कराई हुई है। दोस्तों इस ट्रैक्टर का जो बोनट है डबल चाका फोल्डर बार के साथ में आता है।
यहाँ पर कंपनी ने जो इस ट्रैक्टर का बोनट है डबल शाका फोल्डर बार के साथ में दिया हुआ है।
साथ ही साथ इस ट्रैक्टर का बोनट सिंगल पीस बोनट जो है कंपनी आपको इस ट्रैक्टर में ऑफ़र करती है।
अब हम बात करेंगे दोस्तों इस ट्रैक्टर में एयर फिल्टर की, तो यहाँ पर ड्राई टाइप डुअल एलिमेंट वाला एयर फिल्टर लगा हुआ है जो कि चोक सेंसर के साथ में आता है। साथ ही कंपनी ने 12 वोल्ट पचहत्तर एच एमरान कंपनी की बैटरी ऑफर की है। और रेडिएटर की बात करें दोस्तों इसमें तो बेहतर कंपनी ने 50 हॉर्स पावर का रेडिएटर रखा है, जिससे इस ट्रैक्टर का इंजन ठंडा होके काम करता है। अब बात करेंगे दोस्तों इस ट्रैक्टर में इंजन की, तो यहाँ पर कंपनी ने लगाया हुआ है इस ट्रैक्टर में तीन सिलेंडर का water coolant, four stroke direct injection, naturally aspirated 48 horse power का इंजन, जो कि 540 से 2200 रेटेड स्टैंडर्ड आरपीएम के साथ में 217 मीटर न्यूटन मीटर की लगभग लगभग टॉर्क जनरेट करके देने वाला है। साथ ही साथ इसके बाजू में आपको वाटर सेपरेटर की पोजीशन और ऊपर की तरफ जो है आपको ट्रैक्टर के अन्य एलिमेंट्स देखने के लिए मिलते हैं। बात करें दोस्तों इस ट्रैक्टर में टायर की, तो एमआरएफ का अगला टायर आठ तीस बाय बीस का और साथ ही पिछले टायर की बात करें तो यहाँ पर कंपनी ने चौदह नौ अट्ठाईस का एमआरएफ कंपनी का ही टायर जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफर किया हुआ है। साथ ही साथ कंपनी ने इस ट्रैक्टर में डबल चक्का फोल्डर बार दिए हुए हैं, जिससे इस ट्रैक्टर का बोनट आसानी से बंद हो जाता है। इस ट्रैक्टर के ओवरऑल लुक की बात करें तो दोस्तों ये है फार्म ट्रैक अल्ट्रा 45 अल्ट्रा मैक्स। दोस्तों कंपनी ने जो है इस ट्रैक्टर को बहुत लीडिंग तरीके से बनाया हुआ है और इस ट्रैक्टर की जो परफॉर्मेंस है अपनी श्रेणी में सबसे ज़्यादा शानदार देखने के लिए मिल जाती है। दोस्तों आज हम आए हुए हैं Myers automobile Jabalpur Madhya Pradesh farm track dealership के अंदर, जहां पर आपको फार्म ट्रैक कंपनी के हर एक ट्रैक्टर देखने के लिए मिल जाते हैं। साथ ही साथ किसान भाइयों इस ट्रैक्टर में साइलेंसर के ऊपर कंपनी ने बहुत अच्छा शानदार क्वालिटी का काउल लगाया हुआ है, जिससे गर्म होने पर भी इस ट्रैक्टर का इंजन साइलेंसर से हाथ जलने का खतरा कम हो जाता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो है आपको इस ट्रैक्टर में लगभग 55 से 50 लीटर की देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ इस ट्रैक्टर का फुट स्टेपर प्लेटफॉर्म और इंजन से कनेक्ट करके दिया जाता है। आइए ले चलते हैं दोस्तों ऊपर की तरफ, बात करेंगे और भी ज़्यादा फीचर्स की। तो यहाँ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर कंपनी ने एनालॉग डिजिटली दोनों तरह का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है इस ट्रैक्टर के अंदर ऑफ़र किया हुआ है। साथ ही साथ ड्राइवर के राइट तरफ़ आपको इस ट्रैक्टर के नंबर ऑफ़ गियर चार मिलेंगे। यहाँ डीसीपीसी लीवर कंपनी ने ऑफ़र किया हुआ है, ब्रेकिंग लॉक मैकेनिज्म मिलेगा, डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का लीवर, साथ ही साथ ऑयल इमर्स मल्टीप्लेटेड ऑयल में डूबे हुए, तेल में डूबे हुए ब्रेक देखने के लिए मिलेंगे। ड्राइवर के लेफ़्ट तरफ़ लो हाई मीडियम का गियर मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पर कंपनी ने सुपर सडल गियर दिया हुआ है, जिससे आप किसी भी गियर में आगे पीछे जा सकते हैं। और यहाँ पर पीडीयू के अंदर सेपरेट यानी कि इंडिपेंडेंट क्लच और पीडीयू जो है आपको इस ट्रैक्टर में सेपरेट लीवर देखने के लिए मिल जाता है किसान भाइयों। साथ ही साथ किसान भाइयों, यहाँ पर फोर व्हील ये ट्रैक्टर है तो फोर व्हील ड्राइव का सेपरेट लीवर आपको देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों, इस ट्रैक्टर में यदि हम बात करें क्लच की ट्रांसमिशन का, तो सेपरेट क्लच पीडीयू के अंदर और ट्रांसमिशन के अंदर सेपरेट क्लच और टूल वगैरह स्टोरेज करने के लिए फेंडर के ऊपर कंपनी ने टूल बॉक्स ऑफर किया हुआ है। किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग में आपको मिल जाती है नॉब, जिससे आप एक बार में इस ट्रैक्टर की स्टेयरिंग पूरी काट सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों, ये तो बात हो गई यहाँ के सारे फीचर्स की। अब ले चलते हैं हम आपको इस ट्रैक्टर के पिछले हिस्से में। तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को प्यारा सा सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, इस ट्रैक्टर में पिछले हिस्से भी में कंपनी ने शानदार फीचर्स दिए हुए हैं, जिसमें यदि हम बात करें डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व की, तो heavy duty company fitted double distributor valve मिलेगा कंपनी फिटेड दोस्तों। साथ ही साथ दोस्तों, इस ट्रैक्टर में अब हम बात करें यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो यही रहा सेपरेट लीवर। और दोस्तों, इस ट्रैक्टर के अंदर यहाँ पर टापलिंग के अंदर कंपनी ने तीन पॉइंट ऑफर किए हुए हैं, जो कि full automatically depth and draft control bar के साथ में आते हैं। यहाँ पर एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट बार, दो लीटर तक का वाटर स्टोरेज, रिफ्लेक्टर की पोजीशन, और यहाँ पर जो है कंपनी ने आपको इस ट्रैक्टर में शानदार मल्टी गियर स्पीड के साथ में आने वाली लगभग लगभग चवालीस हॉर्स पावर की पीडीओ ऑफर की हुई है। लिफ्ट आपको इस ट्रैक्टर में 2000 केजी की क्षमता वाली देखने के लिए मिल जाती है। साथ ही साथ ये ट्रैक्टर थ्री ईयर की वारंटी के साथ में आता है। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको फार्म ट्रैक कंपनी की तरफ से आने वाला फार्म ट्रैक अल्ट्रा 45? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जय जवान, जय किसान।